हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना नेक्स्ट क्लास, जो कि हम आज स्टार्ट कर रहे हैं अपना सेकंड क्लास जो कि है Inequality. तो उस क्लास फर्स्ट क्लास में हमने करीब टेन क्वेश्चन पढ़े थे और उसमें हमने उनको सॉल्यूशन भी किया था और उसके साथ में हमने बेसिक चीज़ों को भी समझा था। तो आज की आज की आपकी जो है सेकंड क्लास है उसको हम यहाँ पे डिस्कशन करते हैं। देखिए जैसे कि Inequality से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उसी को अराउंड आगे बढ़ते हुए अब हम जो है क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। जैसे कि आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है, सबसे पहले आ, हमने करीब करीब दस से ग्यारह क्वेश्चन हम कवर कर चुके थे। आज का जो आज का पहला क्वेश्चन है, इसका जरा प्लीज़ आप आंसर दीजिएगा, क्या इसका जो है सही आंसर हो सकता है। जैसे कि बात करेंगे, देखिए आपको एक स्टेटमेंट दिया गया है, एक स्टेटमेंट आपको दिया गया है, है ना, एक स्टेटमेंट है भाई आपका, तो इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। जैसे कि इसमें पहला क्वेश्चन बोला है कि स्टेटमेंट में आपको दिया है पी, ये एक, एक स्टेटमेंट है, आपको कंक्लूजन दिया गया है, कंक्लूजन में है, कंक्लूजन में आपसे पूछा है कि कंक्लूजन देखिएगा कि किस तरीके से इसको करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना होता है, देखिए एस से यू पे जाना है, तो एस आपका ये रहा, यू ये रहा, तो एस से आप जैसे यू पे जाएंगे तो एस से आपका देखिए इसका बैक है, फिर उसका आपका ये सिंबल लेना, और इसका जो फेस है इसका एस की तरफ को है, तो एस की तरफ को, देन यहाँ पे यू है, तो देखो ये दोनों कट गए, तो ये आपका स्टेट कंक्लूजन आपका गलत, ठीक है। देन उसके बाद आप वी और पी, देखिए वी है और पी है, क्या इनके बीच में इक्वल है, नहीं है। देन उसके बाद देखो एस, एस, एस से आपको वी की तरफ बढ़ना है, एस से वी की तरफ बढ़ना है, तो आपका ये दिया है और देन आपका वी है, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे आपके ये दादाजी है और ये क्या है, पिताजी है। क्या ये बात आपकी सही होगी? तो आपका कोई भी निष्कर्ष आपका सत्य नहीं है, ये भी गलत, तो आपका ए ऑप्शन जो है इसमें राइट हो जाएगा। और RRB JE में ये पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम, हम सभी क्वेश्चनों को अपना रिवीजन कर रहे हैं जो भी आपके रेलवे के में क्वेश्चन पूछे गए हैं रीजनिंग के, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग जो है इसको ज्वाइन कीजिए ज़्यादा ज़्यादा और इस वीडियो को भी शेयर कीजिए यदि आपको ये, ये वीडियो आपको पसंद आ रही है, आपके हमारे द्वारा जो कंटेंट हम करा रहे हैं आपको और आपको हेल्प मिल रही है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर कीजिएगा और वीडियो से जरूर जुड़िएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्टेटमेंट आपका थर्ड है, अ, अ, थोड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसमें बोला है कि आपको एक स्टेटमेंट दिया गया है तो और कंक्लूजन आपको निकालना है, तो कंक्लूजन और इसमें बताया कि कौन सा विकल्प आपका सही होगा। देखिए जैसे पहले दिया है तो पहले आपको कंक्लूजन कि बी क्या आपका छोटा है डी से, तो बी और डी के बीच में आपको जाना है, तो बी आपने लिखा और बी से डी के बाद तो आपका देखिए जितने भी सिंबल आते हैं वो आप लिख लेंगे। देन उसके बाद आपका फिर आपका मोर देन, फिर आपका मोर देन और इक्वल और फिर इक्वल और देन फिर आपका जो है भाई आपका यहाँ पे डी आ जाता है, तो आपका डी आता है। देखो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा तो इसका इसका फेस इसका फेस है, देन आपका यहाँ पे ये आता है, तो ये भी आपका क्या होगा गलत, ठीक है। देन उसके बाद देखिएगा उसके बाद आपका के आता है, तो के से आपको बी पे जाना, देखिए के ये रहा और बी ये रहा, तो के से जैसे बी बढ़ेंगे इक्वल है, फिर उसके बाद देखिए इसका बैक इधर को है, बैक आ गया यहाँ पर, देन उसके बाद देखिए फिर इसका बैक है तो इसका बैक फिर यहाँ पे आया, देन उसके बाद और फिर इक्वल है, देन बी आया। अब देखो यहाँ पर आप देखेंगे तो उसने बोला है देखिए यहाँ पे दादाजी दिए हैं, तो ये वाला स्टेटमेंट आपका कंक्लूजन क्या होगा आपका, सही होगा। स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग कंक्लूजन जो है आपका सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका जो है कौन सा, तो अनुसरण केवल कौन सा करता है, बी आपका अनुसरण, मतलब सेकंड आपका अनुसरण करता है। इजी है, बस आपको जो बेसिक चीजें सिखाई गई हैं उनके अराउंड आपको बढ़ना है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 14। इसमें बोला है देखिए आपको अब, अब स्टेटमेंट अलग-अलग दिए गए हैं। एक स्टेटमेंट देखिएगा आपका कौन सा है, एक स्टेटमेंट आपका ये रखा है, एक स्टेटमेंट ये है, ये आपके चार स्टेटमेंट है। आपका पहला कंक्लूजन ये कहता है क्या E, E A equal to E है, क्या ए इक्वल टू ई है, तो ए और ई के कोई बीच में देखेंगे तो ए आपका देखिए, तो ए आपका है, ए से आपको ई पे जाना है, तो पहले ए से बी पे जाओ तो बी पे पहुँचे और बी से इक्वल टू आप इक्वल में पहुँचेंगे, बी पर सॉरी ई पर आ गए, किस पर आ गए आप, ई पर आ जाते हैं। तो क्या यहाँ पे ई आएगा, ये गलत। उसके बाद देखिए अब ए से ई पे बढ़ना है, ए से ई पे जाएँगे, क्या है इनके बीच में देखो ए ई, यहाँ पे आपके दादाजी हैं, ये पिताजी हैं, जबकि तो ये भी गलत। उसके बाद देखिए ए और सी, तो ए और सी के बीच में जाएँगे तो ए आपका बड़ा है सी से, तो ए, ए से बी पे जाओ, बी से आप, ए से बी पे जाओ तो ए से आप क्या करेंगे, सॉरी ए से सी, ए से डी और डी से सी, तो आप देखो ए से जब बढ़ते हैं डी पर तो ये सिंबल इसकी तरफ को आता है, फिर आपका डी, तो यहाँ पे भी डी होगा, यहाँ पे डी आया तो डी की तरफ को फेस खोला है तो सी। अब देखो क्या ये बिल्कुल बात सही है एकदम, जो है थर्ड आपका कंक्लूजन क्या होगा आपका सही होगा। अब देखो इसमें एक चीज देखिएगा, आपको यहाँ पे दिया गया था जो आपका ये वाला सेकंड वाला था, सेकंड वाले में एक चीज दी गई थी, आपके दादाजी थे, पिताजी थे, और यहाँ पे दिया है कि आपके क्या ये बात सही है, तो जो पिताजी कह रहे हैं तो पिताजी को कि बड़े हैं तो आपकी ये बात सत्य मानी जाएगी, ये बात क्या मानी जाएगी आपकी सत्य मानी जाएगी, ठीक है, ये बात है ना। तो आप इसमें ये वाली चीज लेकर कर सकते हैं, ओनली थर्ड एंड फर्स्ट और, अ, सेकंड और की तरफ आप लेके जा सकते हैं, क्योंकि ये आपका कंफ्यूजन में, क्योंकि यहाँ पे क्लियरिटी जो है, यहाँ पे देखो यहाँ पे दादाजी, अब यहाँ पे आपको दादाजी वाला सिंबल दिया है तो ये भी एक तरीके से माना है, बट इनको आप कंसिडर तब कर सकते हैं तब जब जाके यदि ये ना होता तो इसमें ऑप्शन आप ये ले सकते हैं केवल सेकंड और फर्स्ट, अथवा आपका सेकंड, आपको फर्स्ट एंड सेकंड को आप लेके कंसिडर कर सकते हो। ऑप्शन सी की तरफ आप बढ़ सकते हैं क्योंकि क्लियरली मेंशन है कि थर्ड आपके एकदम सही है, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्टेटमेंट, आपको अलग-अलग स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपके तीन स्टेटमेंट है और इन स्टेटमेंट को आपको मीडिएटर ढूंढते हुए उसको क्वेश्चन करना है। जैसे कि पहला कंक्लूजन आपको दिया गया है, पहला कंक्लूजन बोलता है क्या ई आपका बड़ा है एल से, ई बड़ा है आपका एल से, है ना, ई मोर देन एल, ठीक है।
अब देखिए यदि हम ई की बात करते हैं तो ई है, ई से आपको एल की तरफ बढ़ना है, ई से आपको एल की तरफ बढ़ना है। तो देखिए ई आपका यहाँ पर दिया है, ठीक है, ई आपका और कहीं नहीं है, ई और एल आपका ये रहा। तो ई और एल को पहुँचने के लिए आपको कोई ना कोई इनके बीच में एक मीडिएटर ढूंढना पड़ेगा। तो मीडिएटर ढूँढने के लिए आपको कोई एक ऐसा वर्ड लेना है जहाँ से एल पे पहुँच सके। तो देखिएगा यदि मैं यहाँ पे यहाँ पे देखूँ, ई से आप यू, यू और सी है और एक आपका आता है यहाँ पर, ये आता है। तो यहाँ पे देखिए सी है, सी और सी के साथ में एम यहाँ पे है। तो एम पहले आप ई से सी पे पहुंचो और फिर सी से एम पे पहुंचो और एम से पहुँच जाएँगे आप एल पर। तो सबसे पहले आप क्या करें, सी की तरफ बढ़ो, तो इसका फेस किस तरफ को, ई की तरफ को खुला है, फिर इसका फेस भी आपका भाई ई की तरफ को ही खुला है। देन सी पे आ गई, अब यहाँ पे आ गया सी, और सी से जैसे आगे बढ़ते हैं तो ओ पे, ओ पे, ओ के इक्वल टू आता है, इक्वल आता है। देन ओ आया यहाँ पर, ओ की तरफ को इसका फेस खुला है। देन आप एम पे आ गए और एम से आपको बढ़ना है ए की तरफ, तो यहाँ पर आप आ गए ए इक्वल पे, और देन यहाँ पे ए है तो ए की तरफ को उसका फेस खुला है तो आपका एल। तो आपको ये सिंबल मिलते हैं। अब आपको इन सिंबल में देखना है क्या आपका ई बड़ा आता है। देखिए यहाँ पर आपका ये भी एक, ये भी एक पर्सन है, दादाजी मान लीजिए, ये भी एक बड़े पर्सन है और ये भी एक दादाजी है, ये आपके पिताजी और ये बच्चे, ठीक है। तो तीन तरीके से मैंने आपको समझाया था। अब देखो इसमें कहते हैं कि आपको कंसीडर करना, तो इसमें देखिए कंक्लूजन जो है आपका फर्स्ट एकदम सही है, ठीक है, कि आपका ई जो है बड़ा है वो एल से। देन उसके बाद देखिए सेकंड आपका कंक्लूजन क्या कहता है, सेकंड कंक्लूजन आप देखेंगे तो इसमें क्या आपका इसमें आता है। सेकंड कंक्लूजन देखिएगा, सेकंड कंक्लूजन में है ई से टी पे जाना है, ई से आपको भाई टी पर बढ़ना है। ई से टी पे बढ़ेंगे तो देखो ई से टी के, तो ई और टी, ई और टी देखो ई आपका ये रहा, पहले सी पे जाओ और फिर आप सी से टी की तरफ बढ़ सकते हैं। तो ई की तरफ को इसका फेस खुला है, देन उसके बाद आपका देखिए इसका फेस इसकी तरफ को खुला है, फिर सी पे आए, फिर देन उसके बाद इक्वल है, देन आप क्या करें, आ, फिर ओ ओ ओ की तरफ को फेस खुला है, फिर यहाँ पे एम पे आ गए। अब यहाँ पे एम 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 एम, तो एम की तरफ को फेस खुला है, एम की तरफ को इसका फेस खुला है, आप टी पे आ गए। तो देखो क्या यहाँ पर जो आपको वैल्यू दी गई है, यहाँ पे ये वाली चीजें भी आपके आ रखी है, तो ये भी आपका सही है। उसके बाद आप यू की तरफ बढ़ेंगे, उसके बाद आप देखिए दूसरा आप देखते हैं तो आपका सेकंड वाला कंक्लूजन भी सही है, ठीक है, सेकंड वाला कंक्लूजन भी आपका सही है। अब दूसरा देखते हैं आपका तीसरा, यहाँ से आपको जाना है यू से ओ की तरफ बढ़ना है, तो आपका यू आपका ये रहा और ओ ये रहा, तो यू से आप सी की तरफ को जाओ, इसका फेस खुला है, देन आप सी पे पहुँचे, तो यहाँ पे इक्वल टू और ओ पे आ गए। तो अब यहाँ पे देखो क्या आपका ये वाली कंडीशन बनती है, ये बिल्कुल नहीं बनती। तो फर्स्ट और सेकंड आपका कंक्लूजन क्या होगा, आपका सही होगा। तो ऑप्शन डी आपका जो है दोस्तों राइट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्सटीन। सिक्सटीन में देखिएगा आपको अब एक पूरा एक स्टेटमेंट दिया गया है और उसमें एक कंक्लूजन है। कंक्लूजन आपका ये कहता है कि आपका पहला क्या पी आपका एस से बड़ा है, पी एस से बड़ा है, और दूसरा है आपका क्या जेड छोटा है क्यू से। तो पहले सबसे पहले पी और एस के बीच में देखो तो पी आपका कहाँ पर है, ये रहा, और एस आपका ये रहा, तो इनके बीच में कौन कौन से सिंबल हैं, आपको सिंबल कलेक्ट करने हैं। उसके बाद आपका ये वाला सिंबल, देन उसके बाद फिर आपका ये और देन एस है। तो क्या एस आपका बड़ा आता है इसमें, तो आपका बड़ा आता है स्टेटमेंट का अकॉर्डिंग, जबकि ये कहता है छोटा, तो आपका पहला कंक्लूजन गलत। आ, दूसरा कंक्लूजन आपका क्या कहता है, दूसरा कंक्लूजन है आपका जेड और क्यू के बीच में देखना, तो जेड आपका ये रहा और क्यू आपका ये रहा। तो जैसे हम जेड से आगे बढ़ते हैं तो आपको सारे सिंबल्स आपको कलेक्ट करने हैं। देखिए यहाँ पर आपका क्या है, ये ये सिंबल दिया है आपका मोर देन, फिर आपका मोर देन और इक्वल वाला सिंबल है, तो आप जो है मोर देन और इक्वल, देन फिर मोर देन है, और फिर आपका क्यू तक पहुँचने के लिए आप यहाँ पर इक्वल और क्यू आपका आता है। तो अब देखो यहाँ पर जो वैल्यू बन जा रही है वो जेड की तरफ को बन जा रही है, तो दोनों कंक्लूजन कहीं ना कहीं आपके गलत होंगे। तो दोनों ही कंक्लूजन क्या है आपके, न तो फर्स्ट और न ही सेकंड आपका सत्य होगा। तो ए ऑप्शन आपका जो है इसमें डियर राइट होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। और देखिए ग्रुप डी के क्वेश्चन इसमें इसलिए ज़्यादा है क्योंकि शिफ्ट में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन, जो ज़्यादा शिफ्टों में जो पेपर हुआ था वो ग्रुप डी का ही हुआ था, तो इसलिए आपको क्वेश्चन ग्रुप डी के इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा दिखाई देंगे, क्योंकि यहाँ से हम जो क्वेश्चन है वो सारे जो क्वेश्चन आपके एग्जाम हुए पिछले कुछ सालों में रेलवे के, तो वो सारे क्वेश्चन हमने टॉपिक वाइज आपके उठाए हैं, सारे पी वाई क्यू क्वेश्चन हैं। ठीक है, तो उसी को हम यहाँ पे सॉल्यूशन कर रहे हैं। तो वहाँ से भी एक आइडिया मिलता है कि रेलवे का क्या माइंडसेट होता है, किस तरीके का एग्जाम आपसे वो क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम के अंदर जो आने वाले एग्जाम्स हैं। तो प्लीज़ आप लोग ना इनको एक रीड कीजिए और इसके अराउंड ही आप अपनी तैयारी को आगे कंटिन्यू कीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपका आपको स्टेटमेंट दिया गया है, स्टेटमेंट है आपका सेवनटीन। देखिए इसमें बोला है आ, <coughs> तो इसमें बोला है कि आपका देखिए क्या कंक्लूजन, पहला कंक्लूजन कहता है कि एफ क्या आपके जेड के इक्वल है। तो आपको पहले स्टेटमेंट में देखना है, स्टेटमेंट में आप देखिए एफ और जेड के बीच में जाते हैं तो इक्वल टू और देन आपका जेड, जबकि यहाँ पे ये सिंबल आया बोलता है कि जेड जो, जेड जो है मोर देन और इक्वल है एफ के, तो यहाँ पे तो ऐसी कंडीशन नहीं आती, तो ये तो गलत हुआ। उसके बाद देखिए दूसरा आपका स्टेटमेंट कहता है, दूसरा स्टेटमेंट, दूसरा कंक्लूजन है सॉरी, ई क्या बड़ा है बी से, तो ई और बी, ई और बी के बीच में देखो ई आपका मोर देन और इक्वल है बी के, तो हाँ बी आपका बड़ा है ई से, सॉरी ई बड़ा है आपका बी से, ई जो है आपका बड़ा है बी से, ई जो है आपका बड़ा है बी से, तो ये आपका जो है एकदम सही आता है, तो ओनली ओनली सेकंड आपका जो है कंक्लूजन सही है, तो सी ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा डीएस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वही आपका, अब ऑप्शन में दिए गए हैं, अब ऑप्शन के आधार पे आपको बताना क्या आपके तीन सही होंगे या फिर एक गलत होगा, या फिर तीन गलत होंगे और एक सही होगा, तो वही ऑप्शन आपका जो है जो एक से जो तीन चार से अलग है एक, वही आपका ऑप्शन सही होता है। देखिए पहला ऑप्शन कहता है, पहला ऑप्शन कहता है कि पी आपका डी से अधिक है, क्या पी आपका बड़ा है डी से, तो पी और डी के बीच में जाएँगे तो पी और डी आपका ये रहा, तो जैसे ही आप पी पी से बढ़ेंगे तो पी आपका ये रहा, देन आपका यहाँ पे सिंबल, फिर आपका ये आ, ये वाला सिंबल, आपका ये सिंबल आया, फिर आप ये वाला सिंबल लेंगे, तो ये आपको सिंबल बस कलेक्ट करने हैं और देन आपके आगे बढ़ते जाना। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे आया कौन सा डी, तो आपका अब ये मिला, तो इससे तो एक ही कैंसिल हो गया। फिर आपका देखिए क्या पी बड़ा है, बिल्कुल पी बड़ा है, जब दो मना कर रहे हैं और एक कह रहा है, तो क्या आपका इस कंडीशन में ये वाली चीजें सही होंगी? प्लीज आपको एक क्वेश्चन मैंने इस तरीके से कराया था, आप लोगों को आई होप याद होगा। ठीक है, तो इस कंडीशन में आपको ये बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है आपका सही होगा। <clears throat> ठीक है, तो अब देखो दो मना कर रहे हैं, दो पर्सन दादाजी दो जो है वो मना कर रहे हैं और एक कह रहे हैं, तो उस कंडीशन में भी ये चीजें गलत हो जाएँगी, तो ये ऑप्शन आपका जो है गलत हो गया, असत्य है। उसके बाद देखो दूसरा, जब आपके देखिए दो पर्सन है इसमें, ये देखिए दो कह रहे हैं और एक मना कर रहा है, तो या तो या तो इनको सबको यहाँ करना चाहिए था। जब दो पर्सन एक ही पोस्ट पर और एक मना कर रहे हैं एक हाँ कर रहे हैं, तो पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? क्या हाँ सत्य होगा? बिल्कुल। असत्य होगा, देखो, या असत्य होगा मतलब उसकी बातों को माना नहीं गया, उसकी बातों को माना गया, ठीक है, है ना। तो इसके बाद देखो यहाँ पे और पी और डी के बीच में यहाँ से कोई एक रिलेशन ही नहीं बनता, तो इसलिए असत्य है। दूसरा आगे, दूसरा दूसरा वाला आगे बढ़ो, देखो जी और डी, जी और डी, जी से डी के बीच में देखो जी ये रहा आपका और डी आपका ये रहा, है ना। जी और ई के बीच में देखेंगे तो आपको एक नजर आएगी यहाँ पे, है ना। तो जी और डी के बीच में जाओ, तो जी और डी, जी के, जी से डी के बीच में जाते हैं तो जी आपका ये रहा, तो सिंबल आप लगाते चले जाओ, फिर आपको यहाँ पे चीजें आपको खुद से ही समझ में आ जाएँगी। देन इक्वल और आपका ये आपका डी, क्या आपका जी और डी है ना, पी से बड़े थे। अब जी और डी से देखो तो यहाँ पे तीन लोग ऐसे हैं जो कि बिल्कुल एकदम कर रहे हैं, बट एक अपोजिट भी है, बट एक आपका अपोजिट भी दिया गया है। तो इस कंडीशन में अभी आपको मैंने समझाया था कि किस तरीके से अपोजिट चीजें आपकी गलत होती हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको एक सिंबल मिलेगा आपका, ये भी मिलता है, है ना, तो ये भी मिलता है, तो ये एक अपोजिट है, तो इनकी बातों को खारिज कर दिया जाता है। एक आपका अच्छा ये भी है, सॉरी, तो जी आपका, तो ये भी असत्य होगा, ये भी आपका गलत होगा। ठीक है, दूसरा आप बढ़ते हैं, दूसरा आगे देखो, दूसरा आप देखेंगे तो आपके पास तीसरा को ऑप्शन आता है। तीसरा ऑप्शन देखो तो तीसरा ऑप्शन में कहता है जी और टी के बीच में, तो जी से बढ़ो, जी आपका ये रहा भाई, जी कहाँ है, जी ये रहा और टी ये रहा। तो जैसे आप आगे बढ़ते हैं देखो यहाँ पर टी आता है, अब यहाँ पे कोई भी डिनाई नहीं कर रहा, तो आपके दादाजी बड़े, इनकी बात मानी जाएगी बिल्कुल, और पिताजी, तो आपका ऑप्शन जो है आपका सी आपका मतलब एक ही बात जो है सत्य है। उसके बाद देखिए जैसे आगे बढ़ते हैं फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन पे देखिएगा किस तरीके से आपका आंसर होगा। जैसे एन, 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 एन आपका देखिए यहाँ पे एन है और एन से आपको टी पे जाना है, एन और टी के बीच में, तो एन देखिए एन है तो एन आप देखेंगे तो एन से आप जैसे बढ़ते हैं तो एन से इक्वल आया, फिर आपका देखिए ये के के बैक की तरफ को है, है ना, तो के के बैक की तरफ को, तो ये एन के बैक की भी तरफ को होगा, ठीक है, ये भी इसका बैक है, ये भी इसका बैक है, देन आपका यहाँ पे टी आ जाता है। अब देखिए क्या एन आपका बड़ा है, बिल्कुल नहीं, ये भी असत्य बात है, असत्य बात है, तो ऑप्शन सी ही आपका जो है राइट हो जाएगा। तो इस तरीके से कंडीशन को आपको समझते हुए आगे बढ़ना होता है दोस्तों, ठीक है। आ, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्टेटमेंट है आपका नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेटमेंट है आपका कि आपसे पूछा है कि पहला इसमें बोला कि एच है ना, क्या एच आपका छोटा है एफ से, क्या एच आपका छोटा है एफ से, तो एच और एफ के बीच में देखिएगा क्या है, देखिए एच और एफ के बीच में देखें तो इक्वल टू है और देन आपका मोर एफ है, तो आपका क्या एफ आपका बड़ा आता है, बिल्कुल नहीं, इसमें छोटा, तो ये असत्य होगा, कट हुआ। दूसरा देखो वाई और एक्स एस के बीच में, तो वाई और एस के बीच में देखिए तो वाई के एस और एस के बीच में देखेंगे तो आपको ये कंडीशन मिलेगी, तो ये कंडीशन देखिए क्या आपकी बिल्कुल एकदम सत्य है, बिल्कुल एकदम सही होगी ये कंडीशन। आ, आगे देखते हैं दूसरा आपका तीसरा ऑप्शन दिया है, तीसरा ऑप्शन है आपका, तीसरा ऑप्शन है भाई डब्ल्यू और टी, क्या डब्ल्यू छोटा है टी से, तो डब्ल्यू और टी की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू और टी, डब्ल्यू और टी, तो डब्ल्यू की तरफ को इसका फेस खुला है, यहाँ पे ये सिंबल या फिर दूसरा सिंबल आपका ये आता है, देन उसके बाद आपका ये सिंबल आता है, आपका यहाँ पर टी की तरफ आ गए। अब देखो क्या डब्ल्यू आपका बड़ा है, तो नहीं, ये तो एकदम सत्य असत्य है क्योंकि इसमें छोटा आ रखा है, ठीक है। <clears throat> तो दूसरा आप दूसरा देखो, तीसरा ऑप्शन है आपका टी और एफ, टी और एफ, टी टी से एफ की तरफ जाना है, तो टी से एफ की तरफ बढ़ेंगे तो आपको देखिए ये वाले सिंबल आपको मिलते हैं, तो ये वाली चीजें आपको कहाँ पे दे रखी है, और जबकि इस जो, जो आपको ऑप्शन दे रखा है वो टी जो है मोर देन और इक्वल है, जबकि यहाँ पर टी आपका लेस देन और इक्वल आ रखा है, तो ये भी आपका ऑप्शन गलत है, तो ऑप्शन बी आपका जो है राइट हो जाएगा डियर। आई होप दोस्तों आपको ये सब चीजें समझ में आ रही होंगी, तो प्लीज आप लोग जो है इसको नोट डाउन कीजिए और फिर <clears throat> क्लास को भी आप शेयर कीजिएगा और लाइक भी जरूर कीजिएगा प्लीज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अब स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है आपके पास, देखिए पहला स्टेटमेंट ये है और दूसरा स्टेटमेंट ये है। इन इस तरह के क्वेश्चन में आपको एक वो मीडिएटर ढूंढना होता है। देखिए इसको जोड़ने के लिए और इसको जोड़ने के लिए आपको क्या मीडिएटर मिलता है, देखिए यहाँ पे भी जी और यहाँ पे भी, तो इन दोनों को कनेक्ट किया जा सकता है। तो सबसे पहले आपसे कहता है कि बी क्या आपका बड़ा है वाई से, बी आपका बड़ा है क्या वाई से, तो आपका जो है, आपका जो है है ना। तो बी, बी आपका जो है बड़ा है वाई से, तो बी और वाई, तो बी से वाई पे जाना है आपको। तो सबसे पहले बी से आप जी पे जाएँगे, बी से जी पे जाएँगे तो आपका ये सिंबल मिलेंगे, ठीक है, ये वाले सिंबल मिलेंगे। उसके बाद जी से आप जी पे पहुँचे तो जी आपका यहाँ पे जी आया, तो, <clears throat> तो जी की तरफ को उसका फेस खुला है और फिर आपका वाई मिल गया। तो क्या बताएँगे आपका, देखिए यहाँ पे दादाजी और दो पिताजी हैं, तो आपका ये कंक्लूजन एकदम सही है अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट। Then दूसरा कंक्लूजन आपसे कहता है कि एम क्या एम इक्वल टू है एल के, तो एम आपका ये रहा और एल पे जाना, तो एम से सबसे पहले आप जी पे जाएँगे और फिर आप जी पे पहुँचे तो जी आपका यहाँ पे, तो जी की तरफ को इसका फेस खुला और इक्वल टू एल। क्या ये कंडीशन बन सकती है? नहीं बन सकती, तो ओनली वन आपका जो है सही होगा, तो सी ऑप्शन जो है आपका डियर्स राइट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 21, इसका जरा आंसर बताएँ प्लीज, आप लोग जो है फास्टली इसका आंसर दें, क्या इसका आपका जो है आंसर आ जाएगा, क्या इसका जो है आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, इसका क्या आंसर आपका जो है आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 21, इसका 21 का बताओ भाई क्या आपका जो है सही आंसर आ जाएगा। आ, देखिएगा किस तरीके से कंडीशन होगी। सबसे पहले देखिएगा आपको डी और आर दिया है, तो डी से आप आर की तरफ बढ़ो तो डी है, डी की तरफ उसका बैक है, इक्वल टू है, फिर इसका बैक है, आ, फिर इसका बैक है और फिर आपका आर आया। क्या यहाँ पे कंडीशन बन सकती है? जबकि इसमें कह रहा है डी बड़ा है तो ये आपका गलत है। अब यहाँ पे जाना है आपको जे से जी पर, जे और जी आपका ये रहा, देन इसका फेस है और यहाँ पे भी इसका फेस है, ये जी है, तो जी आपका छोटा है, बिल्कुल एकदम बात सत्य है। दूसरा आता है एच और आर, तो एच आपका ये रहा और आर आपका ये रहा, तो एच की तरफ को इसका और इक्वल टू आर, तो क्या ये कंडीशन आपकी बिल्कुल ये गलत है। अब जेड और डी के बीच में बोलो, जेड, जेड और डी, तो जेड की जेड से जैसे बढ़ते हैं इक्वल टू और ये आपका आता है डी, तो इस कंडीशन में देखिए क्या आपका डी बड़ा आता है, तो ये भी गलत है, तो ऑप्शन बी आपका जो है इसमें राइट हो जाए, क्योंकि ये कंडीशन के आधार पर आपसे क्वेश्चन इसमें बनते हैं, तो ऑप्शन बी जो है आपका डी आर इसका जो है राइट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 22, इसमें भी देखिए आपको एक स्टेटमेंट दिया गया है, टोटली स्टेटमेंट। तो सबसे पहले आपको किस तरीके से करना है, वाई और एल, क्योंकि इसमें बोला है कि जो वाई जो है वो बड़ा है एल से, तो वाई और एल के बीच में देखिए वाई और एल के बीच में, तो वाई आपने लिखा, तो वाई आपको दो जो सिंबल लिखे हैं उनको आप लिख लेंगे, देन उसके बाद आपका जो भी सिंबल आते हैं वाई और एल के बीच में, तो उनको सबको आपको कलेक्ट करना है। तो एल आया, देखो अब यह क्या एक कंडीशन बन सकती है, इसमें बोला कि वाई बड़ा है, क्या वाई बड़ा होगा, क्या वाई बड़ा होगा, बिल्कुल नहीं होगा, तो ये असत्य होगा। दूसरा देखो ओ और पी के, तो ओ से पी पर पहुँचना है, तो आपको ये सिंबल मिलता है, देन उसके बाद आपको जो सिंबल मिलता है उनको आप उनके बीच वाले सिंबल्स को कलेक्ट करना है, उनके बीच वाले सिंबल को आपको जो है कलेक्ट करना है। तो आपको देखिएगा कि यहाँ पे इक्वल टू आता, बिल्कुल नहीं आता। उसके बाद आपको जी और वाई के बीच में पहुंचना है, जी आपका ये रहा और वाई आपका ये रहा, तो जी की तरफ को इसका फेस खुला है और देन इसका भी फेस आपका जो है इसकी तरफ को खुला, तो जी और वाई क्या इक्वल टू है, नहीं आते, ये भी असत्य है। उसके बाद आप के और पी की तरफ देखें, के ये रहा और पी आपका ये रहा, तो के और पी के बीच में जो जो सिंबल आते हैं उनको आपको जो है कलेक्ट करना है। देखिए आपसे बोला है कि के आपका बड़ा है, तो ये बिल्कुल सत्य बात है, तो आपका ऑप्शन जो है डी आपका राइट होगा। तीन इसमें गलत हैं और एक आपका जो है सही है। ठीक है डियर्स, तो आपको ये चीजें आपको समझ में आ चुकी होंगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 23। जैसे कि आपको स्टेटमेंट में बोला गया है कि सी डी तीन स्टेटमेंट है और तीनों को कनेक्ट करने के लिए आपको मीडिएटर ढूंढना होता है। जैसे कि आपका पहला कंक्लूजन है कि बी क्या बड़ा है सी से, क्या बी आपका बड़ा है सी से, तो सबसे पहले आप बी से सी पे पहुंचेंगे। देखिए बी आपका ये रहा और बी से सबसे पहले आप ई पे जाओ, नहीं बी से आप सबसे पहले डी पे जाओ, डी से सी पे जा सकते हैं क्योंकि बी से डी पे पहुंचेंगे, यहाँ पे डी आया और डी से आपको बढ़ना है सी की तरफ, तो डी आपका है तो डी की तरफ को उसका फेस खुला है सी। तो क्या आप ये कहता है क्या बी आपका बड़ा है सी से, बिल्कुल स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आपका कंक्लूजन एकदम सही है। दूसरा कंक्लूजन है आपका ई ओ ई से डी पे जाना है, तो ई से सबसे पहले बी पे जाएंगे, तो फेस खुला है इसका, देखिए यहाँ पे ई से बी पे जाओ और बी से डी पे पहुंच जाओ, तो बी आपका यहाँ पर आया और बी की तरफ को इसका भी फेस खुला है। तो अब बताओ क्या कंडीशन आपकी सही है। इसमें कहता है कि ई जो है आपका छोटा है डी से, जबकि स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ई जो है बड़ा आता है डी से, तो ये आपका गलत। तो इसके बाद देखिए आपको कौन सा ऑप्शन होना चाहिए, आपका ऑप्शन ओनली सी जो है आपका राइट हो, क्योंकि कंक्लूजन आपका पहला सही है, पहला कंक्लूजन आपका सही है, तो ऑप्शन सी जो है आपका राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए ये स्टेटमेंट है और आपको दिया गया कि बोला कि असत्य नहीं है, निष्कर्ष कथन के आधार पर सत्य नहीं है, ठीक है। तो आपको देखो सबसे पहले डी की तरफ देखते हैं, डी से जी की तरफ बढ़ना है, तो डी और जी से बढ़ते हैं, डी आपका ये रहा और जी ये रहा, तो इनके बीच में देखो सिंबल आपके कौन कौन से हैं, ये हैं। तो आप देखेंगे तो क्या डी आपका बड़ा है, बिल्कुल आपका ये जो है सत्य है। दूसरा देखिए ए से ई पर, ए से ई पे बढ़ना है, ए ये रहा और ई आपका ये रहा, तो इनके बीच में जो भी सिंबल है उनको कलेक्ट करो और देन आप यहाँ पे देखिए क्या आपको मिलता है। यहाँ पे कहता है कि ए आपका मोर है, जबकि स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ए जो है लेस है, तो ये आपका गलत। दूसरा देखिए ई से आप आगे बढ़ते हैं, ई से बी पे जाते हैं, तो ई आपका ये रहा और बी आपका ये रहा, तो यहाँ पे इक्वल आता है, देन आपका जो है फिर से आपका इनका बस इसको आपको कलेक्ट करना है, उसके बाद आपका यहाँ पे आ जाता है बी। तो क्या इसके अकॉर्डिंग ये जबकि कहता है कि ई आपका मोर देन है, देखिए यहाँ पे आपके दोनों कंडीशन दे रखे हैं, तो ये भी आपका सही सत्य है, है ना, तो ये आपका सत्य है। दूसरा आपका देखेंगे सी और सी और ई, सी और ई, सी से ई की तरफ बढ़ना है तो ई आ, सी से जैसे आप बढ़ते हैं तो आपको एक सिंबल यहाँ पे मिलता है और इक्वल टू आपका आता है ई। तो ये वाली कंडीशन भी आपकी सही है। तो जो आपका गलत है वही ऑप्शन क्या होगा आपका सही। तो बी इसका जो है आंसर क्या हो जाएगा आपका सही, क्योंकि तीन सही है और एक गलत है, तो वही जो गलत आया, जो एक डिफरेंट है, वही आपका ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी फाइव। ठीक है, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है इसका जो है आप बताएँ क्या इसका जो है आपका सही आंसर होगा। जैसे कि देखिएगा आपको पहला स्टेटमेंट दिया गया है, है ना, स्टेटमेंट है आपका टोटल और एक आपका ऑप्शन है पहला ऑप्शन। पहले में बोला कि जी आपका टी के इक्वल है, देखो जी से टी के इक्वल जाते हैं तो बिल्कुल भी आपका जो है ये आपका सत्य नहीं होगा, तो पहला तो गलत। दूसरा देखो डी ओ टी, डी ओ टी, D आपका और टी आपका ये रहा, तो डी आपका देखिए यदि मैं डी की बात करूं, डी को कंसिडर करता हूं तो ये आपके दो सिंबल मिलते हैं, जबकि इसमें भी स्टेटमेंट में भी यही आता है। ठीक है, तो ये आपका एकदम सही है। दूसरा देखो इसके बाद आपका एच ओ टी, एच और टी, एच ओ टी आपका दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, तो एच ओ टी यदि मैं एच को यहाँ पे रखता हूँ इक्वल टू और फिर आपका जो है आ, बैक ये आता, फिर आपका जो है यहाँ पे आपका आता है टी। अब देखिए वो बोलता है कि टी एच जो है कि बड़ा है, जबकि स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आता है कि वो आपका छोटा है, तो आपका ये आपका गलत। नेक्स्ट आपका आता है आर, आर से जी पे जाना है, आर आपका ये रहा और जी आपका ये रहा, दोनों है, तो आर की तरफ को इसका फेस खुला है और फिर इसका भी आर की तरफ को खुला है और यहाँ पर आता है जी, जबकि यहाँ पे देखिए आर आपका क्या है छोटा दे रखा है, तो ये आपका जो है और स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग are जो है बड़ा आता है, तो ये भी आपका गलत, तो ऑप्शन आपका ओनली बी आपका जो है राइट होगा। ठीक है, तो करीब ये ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन तक हमने डिस्कस करने, आज करीब फिफ्टीन क्वेश्चन हमने डिस्कशन किए, लास्ट क्वेश्चन में हमने टेन क्वेश्चन डिस्कशन किए थे। तो अब इस क्लास को यहीं तक कंटिन्यू करते हैं, फिर आप नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे आपसे जल्दी। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।